हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Do-InMinutes में। पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको अभी रेगुलरली क्या कर रहा हूँ कि unboxing वीडियोस अभी लेकर आ रहा हूँ cycle के फ्रेम्स के ऊपर। आप लोगों ने देखा होगा सबसे पहले हमने आप लोगों को एक स्टील फ्रेम दिखाई थी, ज़्यादा डाउन तो नहीं था लेकिन बिगनर लोगों के लिए जिनका बजट कम है, 3 से 4 हज़ार रुपये है, वो लोग भी अगर stunt cycle को बिल्ड करना चाहते हैं तो वो स्टील वाले फ्रेम की तरफ जा सकते हैं। लेकिन कुछ लोगों का बजट ज़्यादा है, मतलब वो थोड़ा सा प्रोफेशनली स्टंट राइडिंग करना चाहते हैं, एक अच्छा सा फ्रेम लेना चाहते हैं। ऐसे तो पिछली वाली जस्ट इससे पहले वाली एक वीडियो में मैंने आपको Marin Alcatraz की एक फ्रेम दिखाई थी, वाइट कलर की थी, काफ़ी अच्छी थी फ्रेम। अभी भी फ्रेम यहाँ पर रखा हुआ, ये देखिए इसी बॉक्स में था। तो देखा देख दिखाते हैं आपको हल्का सा निकाल कर, थोड़ा सा देखिए इस टाइप का था फ्रेम, इस टाइप का क्या है, यही फ्रेम था। तो लेकिन इसका जो बजट है यानी कि इसका जो प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा है। एक नॉर्मल लोगों की अगर हम लोग बात करें, एक मिडिल क्लास का लड़का कोई भी इसे Purchase जल्दी नहीं कर पाएगा क्योंकि इस फ्रेम का प्राइस ही है लगभग छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास। तो कितना भी अगर इसमें डिस्काउंट आपको मिलेगा तो आपको लग रहा होगा, होगा कि सिर्फ एक फ्रेम के प्राइस में आप शायद नॉर्मली कोई 2 या 3 cycle purchase कर पाएंगे। तो ये सब भी मुझे कमेंट में आया था डीएम। पहले इसको हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम लोग रख देते हैं, फिर हम फ्रेम हमारा रखा गया। तो इस प्राइस में जितना में आप एक फ्रेम खरीद रहे हैं उतना में हो सकता है कि आप लोग 2 या 3 cycle purchase कर ले, वो भी एक अच्छी गियर वाली cycle. तो फिर भी मेरा काम है unboxing करना, रिव्यूज़ करना प्रोडक्ट्स की, इसलिए मैंने ये वाले फ्रेम्स को भी unboxing कर कर आप लोगों को दिखाया था। आप लोग का भी डिमांड था। इस वाले वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी आप लोगों को दिखेगा कि 26 प्लेयर की जो हमारी डार्टमूर की फ्रेम आती है, लोगों ने कमेंट कर कर कहा कि उसकी भी unboxing video लेकर आई है। तो बिल्कुल आप लोगों के कमेंट को मैंने पूरा अच्छे तरीके से पढ़ा था, कोशिश में भी लगा हुआ हूँ कि कहीं से न्यू फ्रेम मुझे अवेलेबल हो जाए तो मैं भी आपको एक unboxing कर कर दिखाऊंगा डार्टमूर की जो 26 प्लेयर वाली हमारी फ्रेम आती है वो भाई। तो अभी चारों तरफ तो अभी मैं पता लगा रहा हूँ कहीं से मुझे नया मिल जाए। बाकी ये वाली जो वीडियो है कुछ लो बजट लोगों के लिए है, जिसका बजट सेगमेंट है थोड़ा सा कम है, लगभग वो 10,000 से कम इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपने cycle के फ्रेम में। ऑल ओवर वो अपने cycle को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कीजिएगा, फिर बिल्ड कीजिएगा तो उसका एक अलग प्राइस होता है। लेकिन फ्रेम में अगर कोई 6 से 8 हज़ार रुपया या 7 से 8 हज़ार रुपया खर्चा करना चाहता है तो उसे कैसा फ्रेम मिलेगा, कौन सा फ्रेम लेना चाहिए, अच्छा कैसा रहेगा। ऐसे तो स्टंट में जिसके पास लो बजट होता है वो फायरफॉक्स वाइपर की तरफ चले जाते हैं। फायरफॉक्स वाइपर का क्या है, हल्का जो फ्रेम है ना डाउन है और स्टंट के लिए उसे थोड़ा सा, अभी तो काफ़ी लोग हाई बनाए हुए हैं, फ्रेम तो अच्छा है, टूटता भी नहीं है, लो बजट में मिल भी जाता है। लेकिन फायरफॉक्स वाइपर क्या है कि जल्दी मिल नहीं पाता है सबको, प्राइस भी उसका कहीं ना कहीं सेकेंड हैंड में भी थोड़ा सा ज़्यादा फ्रेम लोग दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये में भी मैंने देखा है कि उसकी फ्रेम्स को Purchase कर लेते हैं। क्या करें, मजबूरी हो जाता है, जल्दी मिल नहीं पाता है। तो फिर भी देखिए आपके बजट के अकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए एक फ्रेम हमारे पास है, एक फ्रेम आपको यहाँ पर भी एक्चुअली में अभी ये वाली मैं unboxing video आप लोगों के लिए बनाने वाला था, लेकिन देखिए ये बॉक्स इसका काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। एक यहाँ पर एक फ्रेम है, एक फ्रेम अभी उधर है, अनरैप भी हम लोगों ने नहीं करी है। दो फ्रेम इधर में से दिखा दिख रहा होगा, निकाल कर अभी हम लोगों ने बस टेस्ट ही कर रहा था यहाँ पर कि कैसा फ्रेम ये वाला होने वाला है। तो ये देखिए, सबसे पहले हम फ्रेम आपको दिखाते हैं कि फ्रेम आपको कैसा दिख रहा है। ये देखिए, बिल्कुल ही लाइट वेट फ्रेम है। इस फ्रेम का तो वेट है ना ज़्यादा नहीं है। इसे मैंने अभी बाहर जाके विंग मशीन यानी कि तराजू में भी तौला था, दो किलो पचास ग्राम के आसपास आ रहा ये था, ये पूरा फ्रेम का वजन। तो आप समझ सकते हैं ये पूरा एक फ्रेम है, लाइट वेट है, मात्र दो किलो का है। और आप देख सकते हैं ये डाउन कितना है, यहाँ पर आपको सामने ही से ही दिखा देते हैं, उतना बताएंगे तो आपको पता नहीं चलेगा। मरीन अलकतरा में तो आपको दिखा होगा ये वाला जो हमारा सेगमेंट था यहाँ से होते हुए सीधा नीचे चल जाता है। ये हल्का से यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर देखिए कितना डाउन फ्रेम है, लो बजट में है, कम में है, एल्युमिनियम एलॉय का खोज रहे हैं तो आप कुछ इस टाइप के फ्रेम की तरफ जा सकते हैं। ये फ्रेम आपको ईजिली छः से आठ हज़ार रुपये के अंदर में मैक्सिमम आपको बता रहे हैं, छः से आठ हज़ार या दस हज़ार के अंदर में ईजिली आपको कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा। इस टाइप की फ्रेम्स को Purchase कर कर आप अपने स्टंट राइडिंग की जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं बहुत ही कम बजट में, लाइट वेट हो जाएगा। अब इसमें आप अपने अकॉर्डिंग पार्ट्स बिल्कुल लगा सकते हैं। और खूबी बता देते हैं, ये जो ऊपर वाला आपको पार्ट दिख रहा होगा, ये देखिए, ये आपका थ्रेडलेस है। तो सबसे अच्छी बात है कि थ्रेडलेस है, आप इसमें कोई भी सस्पेंशन फॉक को इंस्टॉल कर सकते हैं, एलॉय कर सकते हैं, स्टील कर सकते हैं, एस आर सन टू या फिर कोई भी अच्छी से अच्छी सस्पेंशन फॉक भी इसमें ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं, टेपर वाला को छोड़ कर, क्योंकि टेपर वाला इसमें नहीं लगेगा। टेपर वाला जो फॉक होता है वो मरीन वगैरह में लगती है, इसमें नहीं आपका लगेगा। उसके बाद आपको दिखा देते हैं, इसमें आपको देख सकते हैं सीट क्लैम्प भी मिल जाता है यहाँ पर। इसके साथ आपको एक हेडसेट भी मिल जाएगा और यहाँ पर आपको डिरेलर का एक हैंगर यहाँ पर आप देख सकते हैं लगाने के लिए डिरेलर हैंगर भी इस फ्रेम के साथ में मिल जाएगा। और इसके अंदर आप देख सकते हैं गियर के लिए वायर की स्लॉट्स वगैरह भी दी हुई है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा कुछ स्लॉट्स यहाँ पर भी आपको दिखेगा। यहाँ पर स्टैंड के लिए जगह दी गई है, लेकिन आप अगर स्टंट राइडिंग करते हैं तो आपको स्टैंड लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मोटाई देख सकते हैं, काफ़ी हेवी मजबूत फ्रेम है, लाइट वेट है, मजबूत है। आप चाहे तो यह भी पूरा देख सकते हैं मैट ब्लैक कलर की है, लेकिन आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग इसे कस्टमाइज़ करके पेंट भी करवा सकते हैं। जैसे सपोज कीजिए आपको सिल्वर कलर के फ्रेम पसंद है तो आप इसे सिल्वर कलर की पेंट करा सकते हैं। ईजिली कहीं भी ये पेंट हो जाएगी। आपके नियर बाय शॉप में भी अगर आप जाइएगा जहां पर बाइक रिपेयरिंग होती है या फिर cycle वगैरह का दुकान में, वो आपको पेंट कर देंगे। वो पेंट का ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है, तो आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कलर करवा सकते हैं, क्वालिटी कलर की आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो बस आप देख सकते हैं फ्रेम इस टाइप की Purchase कर लीजिए और इसमें आप अपने अकॉर्डिंग सस्पेंशन लगा लीजिए, सीट पोस्ट लगा दीजिए, सैडल लगा लीजिए, व्हील, क्रैंक सेट, गियर और ब्रेक्स लगा लीजिए और आपका जो cycle है कम बजट में, लो बजट में रेडी हो जाएगा। बहुत लोग क्या करते हैं, एक cycle खरीद लेते हैं, फिर उसके हैंडल बार को हटाते हैं, सस्पेंस आते हैं, गियर्स को हटाते हैं, बहुत सारा पार्ट्स हटा देते हैं। तो कहीं ना कहीं एक अच्छी cycle खरीदेंगे तो आपको 10 से बारह हज़ार रुपया लग जाएगा। फिर आप उसके पार्ट्स को हटाएंगे, फिर नया लगाएंगे पार्ट्स, जो जो पार्ट्स आपका हटा आप कंपनी से Purchase कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसका प्राइस तो आप पे कर रहे हैं ना, तो आपका पैसा बर्बाद हो जाता है। तो आप कुछ इस टाइप के फ्रेम को लेकर अपने cycle को बिल्ड करेंगे तो कम से कम मिनिमम से मिनिमम प्राइस में पंद्रह से बीस हज़ार रुपये में आपका बढ़िया सा aluminum alloy frame के साथ आपका cycle बिल्कुल स्टंट वाला बनकर रेडी हो जाएगा। तो आज की इस video में बस इतना ही। आप चाहे तो इसे Purchase भी कर सकते हैं, कहीं भी आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, आपको कहीं भी इजीली अवेलेबल हो जाएगा। लोकल शॉप में भी देख सकते हैं, कहीं अवेलेबल हो जाएगा। अगर आपको ये नहीं मिल रही है कहीं तो आप हमारी Do-InMinutes की एप्लीकेशन भी Download कर सकते हैं, गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर वेबसाइट है doinminutes dot in. नहीं तो मैं आपको अपना नंबर दे दूंगा, वहाँ पर आप इसे कॉन्टैक्ट करके Purchase कर सकते हैं। प्राइस मैंने आपको बता दिया कि दस हज़ार के अंदर में ईजिली मिल जाएगा, छः से आठ आठ हज़ार के बजट में आपको ऑफलाइन मार्केट में भी मिल जाएगा। तो आप इसे कहीं भी Purchase कर सकते हैं। पेंट आप अपने अकॉर्डिंग करा लीजिएगा, जिनको मैट ब्लैक कलर पसंद है उन्हें तो पेंट भी नहीं कराना पड़ेगा, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चाहे तो कस्टमाइज स्टिकर भी लगवा सकते हैं। तो ये video आपको कैसी लगी ज़रूर आप हमें कमेंट करके बताएगा। video पसंद आए तो यार video को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट video में।